Welcome to Rizwan cooking channel. आज हम बनाने जा रहे हैं दही बल्ले और इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है उनमें शामिल है आलू, तकरीबन चार मीडियम साइज़ के। सबसे पहले हम आलूओं को बॉईल कर लेंगे, उससे पहले हम इसको काट के फिर इसको बॉईल करेंगे। इसके अंदर पानी डाल देंगे, चार चार टुकड़े हम इसके करेंगे और इसमें पानी डाल के एंड पे हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। आलू को हमने इसलिए काटा ताकि नमक उसके अंदर चला जाए। अब हम धनिया पुदीने की चटनी तैयार करेंगे। इसके लिए हमने पुदीने की पत्तियाँ ले ली। इसको हम कटिंग बोर्ड के ऊपर जितना अच्छा काट सके उतना काट लेंगे। जितना बारीक छुरी के साथ हम काट सके उतना काट लेंगे। उसके बाद हमने इसका पेस्ट तैयार करना है, तो इसलिए हम इस पुदीने की पत्तियों को काट लेंगे। ये देखें इस तरह से ये कट चुकी हैं। अब इसको हम इसमें डाल लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे धनिए की पत्तियाँ, उसको भी हमने काटा हुआ है। अब इसका अच्छा सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखें इस तरह का जब हो जाए तो ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। एंड पे हम इसमें शामिल कर देंगे हरी मिर्च, तकरीबन चार अदद है, इसको भी हमने बारीक बारीक काटा हुआ है, इसको भी इसके अंदर ही कूट लेंगे। लहसुन के तकरीबन तीन जवे हैं, इसके साथ ही नमक है क्वार्टर टी स्पून, इसको इसमें ऐड कर देंगे और दोबारा से पेस्ट तैयार कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारी धनिया पुदीने की चटनी तैयार हो चुकी है। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, इस तरह का पेस्ट आपका भी बनना चाहिए। हमने इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया। अब हम भलियाँ ले लेंगे, इसमें हम पानी डालकर इसको भिगो के रख देंगे। इसको हमने तब तक भिगो कर रखना है जब तक कि ये नरम हो जाए। अब आलू हमारे बॉईल हो चुके थे, उनको निकाल के हम अच्छी तरह से छील लेंगे कि छिलके सारे उतार लिए और काट के रख देंगे। अब एक बर्तन लेंगे, इस बर्तन के अंदर हम भलियाँ ऐड करेंगे। अब उसका पानी हमने निकाल दिया तो वो नरम हो चुकी थी। साथ ही हम इसमें आलू ऐड कर देंगे जो बॉईल करके काटे थे। चने हैं हमारे पास वाइट, वो हमने बॉईल करके डाल दिए। प्याज है मीडियम साइज़ का, उसको बारीक बारीक काट लिया था, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हम इसमें शामिल कर लेंगे खीरे हैं, खीरों को भी हमने बारीक बारीक काट लिया था। इनकी क्वांटिटी आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। टमाटर है हमारे पास, इसको भी हमने बारीक बारीक काट लिया था। पहले हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे चम्मच की मदद से।
मिक्स करने के बाद हमारे पास ये चाट मसाला मौजूद है, इसको हम डाल देंगे इसके ऊपर। आप इसको भी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमने थोड़ा सा दही लिया, उसके अंदर हम डाल लेंगे वो चटनी जो हमने तैयार की थी धनिया पुदीने की। तकरीबन आधा चम्मच हम इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा पुदीने वाला रायता तैयार हो जाएगा। अब सर्व करने के लिए हम एक बर्तन के अंदर पहले दही भल्ले डालेंगे अपने, इसके ऊपर दही डाल लेंगे और इसके ऊपर हम डाल लेंगे चाट मसाला ज़रूरत के मुताबिक जितना आप खाना चाहें। हमारे दही भल्ले तैयार हैं। इसको गार्निशिंग के लिए हम इसके ऊपर पुदीने की पत्तियाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, धनिया की पत्तियाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारी वीडियो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।